दोस्तों सातियों मैं महुंद रशीद आप तमाम का इंडिया एटीम में खेर बंदम करता हूँ और आज महाराश्ट्रा और हरियाना के एलेक्शन्स पर नज़र आदे महाराश्ट्रा में 288 सीटों पर रायदरी हुई और 60% तक वहाँ पर रायदरी मुकमल हो चुकी है आज हमारे एक्जित पोल में हम आपको बताएंगे कि 288 सीटों में महाराश्ट्रा में बीजेपी को 288 सीटों में 200 से जायद सीट मिलने का अंदाजा हो रहा है और कॉंगरेश को वहीं पर 65-70 सीट मिलने का अंदाजा है और वहीं पर MIM को 7-10 सीट तक MIM जीच सकती है आईए नज़र डालते हैं आज की खुसूस रिपोर्ट पर और देखते हैं MIM का वहाँ पर कैसा मौकूफ है 21 अक्टोबर की सुबा 6 बजे से राय दही शुरू हो चुकी और वहीं पर कई राय दहिंदों ने सुबा सवेरे से ही ओट डालना शुरू किया मजली से इतियादलमस्लिमीन और महराष्टा का जहां तक तालूख है महराष्टा में मजली से इतियादलमस्लिमीन एक बड़ी कामियाबी की तरफ आगे बढ़ रही है मंजली से तियादलमसलिमीन अपने तमाम कैंडिडेट्स के जीतने के मौखूव में कम से कम साथ सीटों पर मुकमल जीत हासिल करेगी और ज्यादा से ज्यादा बारा इनके कैंडिडेट्स जीतेंगे बॉम्बे में वारिस पठान फिर से जीत रहे हैं और औरंगबाद में तीन सीटों पर वो जीतने का उमीद रखी है लेकिन दो सीट मुकमल जीतेगी औरंगबाद में मंजली से तियादलमसलिमीन और हमारे एक्जिट पोल के हिसाब से महराष्टरा में एक बहतरीन जीत दर्च करने जा रही है मजली से टियाद वो मिसलमीन मैं इमीद करता हूँ कि कम से कम 7 सीट ं ज्यादत ज्यादा 12 सीट महाराश्चा में मजली से एतियाद वो मिसलमीन जीतेगी देखते रही है इंडिया 18 लाइक कीजे, शेर कीजे, कैमेंट्स कीजे और हमें अपनी दौाओं में याद रखिए